नमस्कार दोस्तों, मैं prabhat tiwari स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल prabhat tiwari study iq पे। उत्तर प्रदेश दरोगा भर्ती 2021 दोस्तों, आ, सबको पता है कि जो फॉर्म अप्लाई किया गया था इसमें दोस्तों बहुत सारे बच्चे थे जो ओवर एज हो गए हैं और वो दोस्तों इस दरोगा भर्ती से बाहर हो गए थे। सबको पता है कि फर्स्ट बेंच में दोस्तों हमारा, आ, जो केस चल रहा था उसको यहाँ पर रद्द कर दिया गया और अब बच्चे दोस्तों डबल बेंच में पहुँच चुके हैं। और मैं दोस्तों आपको बताऊंगा कि केस संख्या क्या है और हमारा डबल बेंच में दोस्तों क्या सुनवाई हो सकती है और किसके पक्ष में फैसला आ सकता है। और सबसे पहले तो मैं आप सभी को धन्यवाद देना चाहता हूं जो आप लोगों ने एकजुटता दिखाई, क्योंकि देखो यार केस में एकजुटता बहुत ज़रूरी होती है। आप लोगों ने कई कई लोगों ने दो हज़ार रुपये भेजे हैं, कई कई लोग पंद्रह सौ रुपये भेजे हैं। तो दोस्तों आपने इसके लिए मैं आप सभी को धन्यवाद देना चाहता हूं और सभी भाइयों को मैं आश्वासन दिलाना चाहता हूं कि दोस्तों जो हमारा ये कोर्स कोर्ट में केस चल रहा है ये आप सभी के पक्ष में आए और आप सबके हित में आए, क्योंकि आप लोग बहुत ज़्यादा मेहनत किए हैं इस एग्जाम को क्रैक करने में। और दोस्तों गलती आप लोगों की नहीं है दोस्तों, गलती सरकार की है, क्योंकि जब, अ, हाई कोर्ट में ही 2017 में योगी जी ने हलफनामा दायर किया था, उसमें कहा था कि हम डेढ़ हज़ार के करीब एसआई की भर्ती और कम से कम तीस हज़ार आपकी कांस्टेबल की भर्ती भरेंगे, जिससे जितने भी post यूपी पुलिस कांस्टेबल में खाली हैं और एसआई में खाली हैं सारे फिलअप हो जाएंगे। लेकिन दोस्तों ऐसा कुछ नहीं किया, पाँच साल बाद आपकी एसआई की वैकेंसी लाते हैं और किसी को एज में रिलैक्सेशन नहीं देते हैं। तो पहले तो बच्चे गए हाई कोर्ट में सिंगल बेंच पे, लेकिन वहाँ से मामला खारिज हुआ तो डबल बेंच में आज दोस्तों, हाँ कल 6 सितंबर को दोस्तों आपकी यहाँ पर रिट दोस्तों दायर कर दी गई है। जो लोग रिट संख्या देखना चाहते हैं सब प्रत्यक्ष है, आप ऑनलाइन भी चेक कर सकते हैं, अट्ठावन नौ सौ पैंसठ। और जो हमारी रिट दायर की गई दोस्तों ये छः नौ दो हज़ार इक्कीस को दायर की गई है। और चलिए मैं आपको एडवोकेट दिखाता हूँ दोस्तों, जो हमारे एडवोकेट हैं दोस्तों वो कौन है, वो शिवेंदु ओझा जी हैं और जो मेन याचिकाकर्ता है दोस्तों सच्चिदानंद शुक्ला जी हैं और अट्ठासी लोग हैं, ठीक है। स्टेट और बच्चों के बीच में यह मामला चल रहा है और डबल बेंच में ये केस दायर हो चुका है। और ये दोस्तों कुछ बच्चों ने जो पेमेंट भेजी थी पंद्रह सौ रुपये, दो हज़ार रुपये, वो इनकी दोस्तों लिस्ट है, वो सारी मैंने आपको दिखा दी है, ठीक है। अब बात आती है दोस्तों जो दरोगा भर्ती दो हज़ार इक्कीस आई है, इसमें क्या दोस्तों आपको age relaxation मिल सकता है? तो जी हाँ दोस्तों, डबल बेंच में हम लोग गए हैं और डबल बेंच में उम्मीद की जा रही है दोस्तों कि आपको एज में रिलैक्सेशन मिल जाएगा, ठीक है। क्योंकि दोस्तों ये बच्चे परेशान हैं, इन बच्चों की कोई गलती नहीं है। और हाई कोर्ट में साफ साफ हलफनामा दायर करते हुए योगी जी ने कहा था कि डेढ़ हज़ार वैकेंसी हर साल निकालेंगे, वैकेंसी नहीं निकाली, ये इनकी गलती है, बच्चों की कोई गलती नहीं है दोस्तों। और यहाँ पर दोस्तों आपका जनरल जजमेंट आएगा और यहाँ पर उम्मीद कर रहा हूँ दोस्तों आपकी दस से पंद्रह दिन यहाँ पर साइट को खोलना पड़ सकता है दोस्तों भर्ती बोर्ड को, ठीक है। जैसे दोस्तों कोर्ट से कोई अपडेट मिलती है दोस्तों मेरे चैनल के माध्यम से आपको प्रोवाइड की जाएगी। अभी के लिए दोस्तों जान लीजिए कि आपका रिट यहाँ पर दायर हो चुका है डबल बेंच में, आप सबके लिए खुशखबरी है। जय हिंद, जय भारत।